हेलो एवरिवान वेल्कम टू अवर न्यू टॉपिक आज का टॉपिक है दे फैक्टरी एक्ट नाइटीन फॉर्टीएट ठीक है आप सभी ने सुना होगा कि हम सेफटी मेंटेन करते हैं इंड्रस्ट्रीज में जब भी जाएंगे आपको सेफटी से रिलेटेट कुछ ना कु हो ठीक है चाहें हाउसकीपिन्ग से रिलेटेट हो अपको सारी चीज़ें मंटेन करके चलनी होती हैं और यह सारे रूलस किसमें दिये गए हैं इनके सेक्शन दिये गए हैं ठीक ह्या है तो इन sections के according हमें factories में जो भी work हो रहा है उनके बारे में बताया गया जैसा कि यहां लिखा हुआ है कि हमको minimum requirements ensure करनी है हमाँ पर ठीक है जैसे कि health पर धियान देना है safety पर धियान देना और factory work पर भी धियान देना है ठीक है उनकी working hours पर धियान देना है leaves पर धियान देना है holidays पर भी धियान देना है और employment पर भी धियान देना है ठीक है कि आप किस तरीके के persons hire कर रहे हैं ठीक है उसके साथ साथ देखिए अब factory है पूरा एक बड़ा सा organization है तो उसको समहलने के लिए भी तो चीज़े होनी चाहिए ना safety पर अगर अब धियान देंग के काम करने तक की चीज़ों में safety होनी चाहिए ठीक है तो यह factory act 1948 जो है वो इसी को शो करता है कि अब किस तरीके से industries में पूरी चीज़े systematic way में बना सकते हैं और safe रख सकते हैं तो इसी तरीके से जो factory act है उसका एक chapter है chapter 3 जिसमें की health के बारे में mention किया गया है तो cleanliness जो है वो chapter 3 के health के अंदर section 11 के अंदर आता है तो cleanliness जो है वो यह शो करता है कि आपको daily basis पर dust fumes remove करनी है आपको proper housekeeping करनी है अगर आप कोहीं भी देखते है floor और staircases है उनको clean रखना है ठीक है उन ध्यान देना है वहाँ जो भी कोई staircases है या normal floor है slippery floor है तो आपको देना है वहाँ कोई unsafe condition तो नहीं बन रही है ऐसा तो नहीं पानी वहाँ फैला हुआ हो या कोई भी नुकीरी चीज उस floor पर पड़ी हुई हो तो यह सारी चीज़े भी आपको देखनी है ठीक है प्लस आपको roofs और interior walls की washing करानी है 14 months के अंदर अंदर और जो भी जो भी material है या फिर कोई equipment है जिसको आप wash नहीं कर सकते है तो उनकी उनपर paint at least within 3 years और 5 years के अंदर अंदर आपको उनको paint कराना है क्योंकि cleanliness इसी से शो होगी अम माल लीजिए कोई equipment है अगर आप paint नहीं करा सकते करा रहे हैं और वो open area में रखा हुआ है अगर वो open area में रखा हुआ है वैसे तो extinguishers open area में रहते हैं शेड़िड में ही रहते हैं ठीक है माल लीजिए boiler है या कोई भी tanks वगेरा हैं जो outsides में रखे जाते हैं अगर वो पानी से भीग जाते हैं और उन पर जंग लग जाती है corrosion लग जाता है तो हम क्या करेंगे उनका paint करवाएंगे है ना तो paint पर भी धाने नहीं है उनके oil paints उन पर कराया जाए है ना doors windows frames जितनी भी है wooden metallic framework जितने भी है उन पर भी paint और उन्हें वर्नेस्ट किया जाए within 5 years ठीक है अट लीस्ट 5 साल में एक पर किया ही जाना चाहिए तो cleanliness जो है वो सिर्फ ऐसे नहीं शो करना है कि आप रोज आपकी housekeeping तो हो रही है स्वाइपिंग हो रही है जाडू स्वीपिंग स्वीपिंग हो रही है और पोंचा भी लगया जाला है फ्लोर क्लीन किया जा रहे है वो सब तो ठीक है पर आपको एक्स्ट्रा चीजों का भी ध्यान रखना है जैसे कि आपके equipment हो गए है ना staircase हो गई और जितने भी आपके framework ह है ठीक है जिसे कि unsafe actor conditions बनने के chances कम से कम रहे हैं अगर आप इन चीजों पर ध्यान देते हैं तो unsafe actor conditions बनने के chances कम हो जाते है लेक्स देखिए जो state government है उनके तुरू भी यह orders दिये गए हैं जब भी आपके industry में माली जो audit हो रहा है ठीक है external audit हो रहा है और कोई auditor आता है चैक कर है तो यह सारी चीज़े देखेगा ही देखेगा कि आपके यहां किस तरीके से material जो है वो स्टूर किया जा रहा है और cleanliness पर कितना ध्यान दिया जा रहा है कितनी effective है आप कि यहां कि सारा atmosphere और environment ठीक है तो state government ने भी बताया गया है order दिया गया है कि factory act आपको follow करना ही करना और factory act के अंदर यह section 11 के अंदर जो यह cleanliness आ रही है उसमें यह सारी चीज़े बताई गई है कि आप draining system से लेके drainage system भी check किया जाएगा drainage आपका ऐसा तो नहीं जो drainage system आप कर रहे हो वो किसी river में आ पॉंड में कर रहे हूं तो इस तरीक से चेक किया जाता है ठीक है आपको पूरे industry का तो cleanliness रखना भी है साथ में outside या आसपास के environment का भी ध्यान रखना है क्योंकि factory act आप से यह नहीं यह तो कहता ही है कि आपके industry पूरी safe रहे साथ में आपके आसपास का atmosphere जो है आपका आसपास का environment जो है वो भी safe रहे ठीक है तो totally factory act का जो main reason है कि क्यों factory act लाया गया है factory act 1948 में इसलिए लाया गया कि पहले जो factories थी जतनी भी उनमें इस तरीके से साफ सफाई का ना ही workers का ध्यान दिया जाता था इसलिए factory act के अंदर mention किया गया कि यह सारे terms conditions apply करना ज़रूरी है otherwise आपकी factory जो है वो workable नहीं रहेगी काम करने योगया नहीं रहेगी क्योंकि factory act के अंदर इतनी सारी चीज़े बताई गई है कि वो आपकी industry को safe तो रखी सकती है साथ में employees को भी safe रख सकती है उनकी health को भी safe रख सकती है और उनको कोई भी तरीकी की disease होने से भी बचा सकती है अब पहले के टाइम पर क्या होता था मा लिजे कोई chemical use किया रहा है आपकी industry में और उससे कोई हो सकती है occupational disease हो सकता है तो उस चीज़ पर ध्यान नहीं दिया जाता था पर अब क्या है अगर आपके कोई chemical use हो रहा है और उससे कोई occupational disease हो सकती है तो उस पर भी ध्यान बिल्कुल दिया जाएगा है ना तो factory act के अंदर यही बताया गया है और इसका section 11 आज मैंने आपको बताया ही है कि cleanliness के बारे में बताया गया है कि आप किस तरीके से floors, case to your cases की और उसके अलावा other equipment की कैसे आप दिखभल कर सकते हैं maintenance कर सकते हैं और उसको safe बना सकते हैं और clean रख सकते हैं तो यह आज मैंने आपको topic में बताय factory act के बारे में हम पढ़ेंगे ऐसी दिरी दिरी हम और sections के बारे में भी जानेंगी कि 11 ने क्या कहा है ठीक है 14 में क्या कहा है 13 सारी तरीके के sections हम एक एक बार पढ़ेंगे है ना क्योंकि यह most important things है factories में जादे तर यह पूछा जाता है ठीक है so thank you